Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, जैसे कि हम लोगों ने पिछले दो वीडियोस में बात करी थी, ये वीडियो में कि बिटकॉइन जो है वो तुम्हें एक और मौका देगा खरीदने का, सो मेक श्योर हाइस पे बेचो, हमने वही किया। दूसरी वीडियो जिसमें हमने बात की थी उस मौके की कि भैया ये मौका है, बाय करो, हम लोगों ने बाय किया और आज हम लोग प्रॉफिट्स में बैठे, राइट। अब ये दो मौकों के बाद अब बिटकॉइन कौन सा ऐसा मौका दे रहा है जिसपे हमें बहुत जबरदस्त जो है वो नजर रखनी है मेरे भाई, वो आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। बिटकॉइन ने जो है वो दो मेजर की ट्रेंड्स ब्रेक किए, दो मेजर की ट्रेंड्स, और ये बहुत बहुत मेजर है। मतलब तुम यहाँ से जो है वो इजीली कम से कम 50 से 60% का मूव जो है वो बिटकॉइन के प्राइस में देखोगे। अब ये मूव ऊपर की तरफ है कि नीचे की तरफ, उसे जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहे, ओके। और मेरे भाई WRMHOLE, अब ये टोकन जो है वो तुम सबको पता है, एयर ड्रॉप आया था, उसके बाद टोकन की पिटाई हुई, सबने बेचा, हमने भी बेचा। अब वो टाइम आ गया है कि इस टोकन को वापस खरीदे, क्यों वो भी चलिए समझते। तो चलिए बिना वक्त जाया किए आज का वीडियो शुरू करते हैं, ओके। तो सबसे पहले मेरे दोस्तों, अगर तुमने बिटकॉइन के वो दो इंपॉर्टेंट मूव्स को मिस किया है, ओके, एक ये प्रॉफिट के ऊपर बेचने का, ओके, जो क्लोज टू जो चौसठ पैंसठ हजार पे था, और दूसरा अगर तुमने वो मौका मिस किया है इसको पचास हजार के नीचे बाय करने का, सो मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। अब मैं तुम्हें वो दो की ट्रेंड्स बताता हूँ। तो सबसे पहला ट्रेंड जो है वो है हमारे आरएसआई में। सो आरएसआई ने फाइनली जो है वो ये डाउनवर्ड्स ट्रेंड को ब्रेक कर दिया। ओके, मैं फिलहाल प्राइस एक्शन तुम्हें नहीं दिखाऊंगा, मैं सिर्फ तुम्हें ट्रेंड दिखाता हूँ कि जब भी ये ट्रेंड ब्रेक होता है उसके बाद मूव क्या होता है। ओके, तो यहाँ देखो हम लोगों ने ट्रेंड जो है वो यहाँ ब्रेक किया था, सो मैं यहाँ पे एक लाइन तुम्हारे लिए लगा लेता हूँ। ओके, दूसरा अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे भी जो एक मेजर डाउनवर्ड्स ट्रेंड चल रहा था जो हम लोगों ने यहाँ पे ब्रेक किया था, तो यहाँ पे भी आप एक रेड लाइन जो है वो लगा दीजिए। ओके, इसके पीछे भी जाके तुम पूरी हिस्ट्री टेस्ट कर सकते हो, बट अपने लिए इतना काफी है। अब मेरे भाई जब पहली बार ये ट्रेंड ब्रेक हुआ था तो बिटकॉइन यहाँ से, ओके, इस जोन से अगर तुमने बाय किया होता तो 100% के मूव्स, पैसा बिटकॉइन ने डबल किया। ओके, उसके बाद जब ये दोबारा ट्रेंड हम लोगों ने ब्रेक किया तो मेरे भाई यहाँ से जो है एक और एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर परसेंट का मूव, मतलब पैसा डेढ़ गुना से भी ज्यादा। अब जब तुमने तीसरी बार ये ट्रेंड ब्रेक किया है मेरे भाई, ओके, तो मैं सौ परसेंट नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक सौ अस्सी परसेंट नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ साठ परसेंट भी मुझे दे दे, उससे ज्यादा मुझे नहीं चाहिए बिटकॉइन। ओके, और यहाँ से साठ परसेंट एक बार जो है वो तुम देख लो, बिटकॉइन एक लाख के ऊपर। ओके, और ये होगा। ओके, अगेन हम लोग जो है वो पचासी नब्बे के अराउंड बेच के निकल जाएंगे, हमें लाख तक नहीं रुकना है क्योंकि तुम्हें टॉप नहीं बेचना है। और लाख जो है ना वो एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है। सो जैसे ही बिटकॉइन वहां पहुंचेगा जरूर हम लोग विक उसके ऊपर मार सकते हैं, बट मेरे भाई टिकेंगे नहीं। सो मेक श्योर अगर तुम लोगों ने बाय किया है हमारे साथ तो ये तुम्हारा टारगेट जोन है, प्रॉफिट टेकिंग जोन है, वहां बेचो, खत्म। उसके बाद कहां पे भी जाए तुम्हें कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, तुम्हारा प्रॉफिट तुम्हें बुक करना है। ये हुआ पहला की ट्रेंड जो उसने ब्रेक किया है। अब फिलहाल हम लोग जो है इसको थोड़ा क्लीन कर लेते हैं ताकि मैं तुम्हें दूसरा की ट्रेंड दिखा सकूं। तो दूसरा की ट्रेंड है मेरे भाई, की ट्रेंड है मेरे भाई, वो है stochastic RSI. So stochastic RSI जो है वो ये ब्लू लाइन अगर तुम देखोगे तो ट्वेंटी के ऊपर आ गई है। अब ये रेड लाइन को जो है वो ट्वेंटी के ऊपर आना, ये थोड़ी स्लो मूविंग होती है, पर जैसे ये लाइन ऊपर आई और वो फॉर श्योर ऊपर आएगी मेरे भाई, ये बिटकॉइन में आ, क्या कहते हैं वो आग में घी डालने वाला काम होता है। <laughs> ओके, सो ये बड़ी जबरदस्त चीज है, सो मेक श्योर इसे बिल्कुल मिस मत करो। और अगर तुम लोगों ने बिटकॉइन बाय नहीं किया था तो मेरे भाई सबसे पहले सब्सक्राइब करो, और फिलहाल अगर बाय करने की इच्छा है तुम्हारी तो बिल्कुल मत करो, अभी रुको। ग्रीन डे पे हमें कभी बाय नहीं करना। जिंदगी में एक सिंपल सा असूल बना लो, मैं बाय करूंगा तो रेड कैंडल बाय करूंगा, मैं ग्रीन कैंडल कभी बाय नहीं करूंगा। फिर मेरे प्रॉफिट मिस हो ना हो जो मर्जी हो, मैं दूसरी अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगा। ओके, और मार्केट एक बार अगर तुम देखोगे तो हमारी बाइंग तुम्हें याद होगी हमेशा कहाँ होती है, यहाँ, ये रेड में, राइट। और अगर फियर एंड ग्रीड इंडेक्स तुम पुराना देख लोगे थोड़ा, या हमारे वीडियोस देख लोगे तो तुम्हें मिल जाएगा कि हम लोग कहाँ बाय करते हैं। और ये जोन जो है इसमें तुम्हें सिर्फ अपनी पोजीशंस को होल्ड करना है, और ये जोन जो है यहाँ प्रॉफिट लेना शुरू करना है, ये जोन में सब कुछ बेच देना है। बड़ा ही सिंपल सा लॉजिक है, बट वही है यार, ह्यूमन साइकोलॉजी, ये ग्रीड और फियर ना ये हमेशा चलते उल्टे हैं। इसी के लिए ये चैनल है, इसी के लिए ये चार्ट है। चैनल पे आओ, हम तुम्हें ये चार्ट दिखाएंगे, हम तुम्हें बताएंगे भाई बेचो तो बेचना। <laughs> ओके, उसके बाद बात करते हैं, क्योंकि अगर हम लोगों ने बिटकॉइन मिस किया है तो मेरे भाई ये है दूसरा टोकन जो हमें अपॉर्चुनिटी दे रहा है, इसका नाम है WRMHOLE. मार्केट कैप अगर देखोगे तो बड़ी छोटी तो नहीं है, पांच सौ उनतीस मिलियन, सॉरी ऑलमोस्ट छह सौ मिलियन डॉलर। सो मार्केट कैप अच्छी खासी बड़ी है। ओके, बट स्टिल पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। जब ये टोकन शुरू हुआ था तो इसकी मार्केट कैप एक बार देख लो जरा, ऑल टाइम अगर हम लोग मार्केट देखते हैं तो उतना इसको ज्यादा टाइम नहीं हुआ, बट ढाई बिलियन डॉलर्स के ऊपर से ये टोकन शुरू हुआ था। तो वन फिफ्थ वैल्यू इसकी जो है वो जा चुकी है। और अगेन मुझे फाइव एक्स गेनर नहीं चाहिए, ओके, फाइव एक्स गेनर की जगह मैं पाँच ऐसे टोकन ढूंढ लूँगा जो मुझे पाँच पाँच के गेन्स दे दे। और ये टोकन यहाँ कर क्या रहा है वो समझो यहाँ पे। ओके, सो एक ट्रेंड चल रहा था, उसके बाद वो कंसोलिडेशन जोन पे आया। ओके, तो तुम्हें वीकली टाइम फ्रेम में इतना समझ में नहीं आएगा, बट अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखो, देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। प्राइस आया बीस सेंट के पास, रुका, यहाँ से जंप किया, फिर वापस आया बीस सेंट के पास, फिर जंप किया सत्ताईस, फिर वापस आया बीस, और ये जोन जो है वो बायर्स ने तोड़ने ही नहीं दिया। ओके, और जैसा कि मैंने कहा था कि मैं रेड कैंडल बाय करता हूँ, सो मेरे भाई फिलहाल मेरा जो बाइंग जोन है ना, मैं तुम्हें एक थोड़ा अच्छे वे में दिखा देता हूँ। सो ये जो जोन है ये एक्यूमुलेशन का जोन। सो मैं क्या करूँगा, इस जोन में जो है वो बाय करूँगा इस टोकन को, स्टॉप लॉस इसके नीचे। ओके, तो यहाँ से अगर मेरा नुकसान होता है तो कितना, बाईस सेंट पे ये है, और मेरा जो सपोर्ट है वो उन्नीस इकतालीस का है नीचे वाला, तो मैं उन्नीस सेंट के नीचे जो है वो स्टॉप लॉस रखूँगा। तीन सेंट का लॉस हो सकता है अगर मुझे यहाँ लॉस होगा। और प्रॉफिट पहला टारगेट यहाँ सिक्सटी वन परसेंट की गेन्स। ओके, उससे मार्केट कैप क्या हुआ, आठ सौ के नौ सौ मिलियन, राइट। उसके बाद मेरा जो दूसरा टारगेट है, यहाँ पे मैं मेरा इनिशियल इन्वेस्टमेंट पूरा निकाल लूँगा तिरपन सेंट्स के पास, क्योंकि तुमने उन्नीस पे बाय किया और फिफ्टी थ्री पे तुम बेच रहे हो, तो मेरे भाई तुम खुद हिसाब लगा लो कितने एक्स गेन्स तुम्हारे हो गए, ऑलमोस्ट थ्री एक्स गेन्स। अब यहाँ तुम्हें अपना पूरा इनिशियल इन्वेस्टमेंट निकाल लेना है, बाकी पैसा जो है वो मार्केट में छोड़ दो कि गलती से ये वापस अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को टेस्ट करने जाए जो सेवेंटी सेवन सेंट्स है, तो भाई सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे प्रॉफिट से ही तुम्हें जो है वो और एक डेढ़ गुना का, मतलब वन पॉइंट फाइव एक्स का गेन मिल जाएगा। ओके, सो देखो स्ट्रैटेजी जो होती है ना हमेशा वो बड़ी सिंपल होती है। ओके, और तुम्हें जब उसे फॉलो करना है वो बड़ा मुश्किल काम होता है, तो उसी चीज को फॉलो करवाना हमारा काम है। अगेन फाइनेंशियल एडवाइस हम कुछ नहीं देते, जो मैं करता हूँ वही तुम्हें बताता हूँ। बट मेरे भाई एक बार तुमने इमोशंस निकाल दिए और स्ट्रैटेजी फॉलो करनी शुरू कर दी, तो उसके बाद तुम्हें वापस मुड़ के कभी देखने की जरूरत नहीं है। और तुम्हें एक साथ दस ट्रेड्स नहीं चाहिए, एक ट्रेड, पैसा बनाओ, पैसा निकालो, दूसरा ट्रेड। तब तुम अपने पोजीशंस को भी कंट्रोल कर सकते हो, अपने पैसे को भी कंट्रोल कर सकते हो। ओके, और अच्छा खासा पैसा बना भी सकते हो। ओके, ओवरऑल मार्केट बड़ी शानदार है। ओके, और अगर अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हो तो मेरे भाई सब्सक्राइब बटन ढूंढो, ढूंढो कहाँ है वो बटन, और उस बटन को प्रेस, प्रेस करो। और मार्केट को डेली देखने की जरूरत नहीं है, हम लोग भी डेली वीडियोस बनाते थे, बट जो, अ, ट्रेडिंग हमारी होती थी ना उसमें विनिंग पोजीशंस इतनी नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि मार्केट को बड़े छोटे लेवल पे तुम देखते हो, और जो बड़े बिलियनियर्स होते हैं ना या हेज फंड्स होते हैं, वो ये डेली पे नहीं कभी भी आते, उनको मतलब ही नहीं कि डेली में क्या हो रहा है। उनके लिए चार्ट है मंथली और वीकली। उनको जब मंथली और वीकली समझ में आ रहा है ना मेरे भाई, तभी वो पैसा लगाते हैं। और मंथली और वीकली तुम्हें क्या बता रहा है? कंसोलिडेशन। वीकली तुम्हें बता रहा है कि ट्रेंड रिवर्स हो रहा है, मार्केट में घुसना है। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो जरूर लाइक करो, दोस्तों के साथ भी शेयर करो, सबको पैसा बना के दो मेरे भाई, पैसा बनेगा तो देश आगे बढ़ेगा, राइट। <laughs> चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच मेरे दोस्तों।